हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप सभी लोग? सो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियो होने वाली है आप सभी लोगों के लिए। जो भी यार सोच रहे हो न्यू बाइक लेने के लिए, आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है, क्योंकि गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले the only upcoming bike Yamaha R three के बारे में। जी हाँ गाइस Yamaha r3 जो है फाइनली उसका एक न्यू लीक हम लोगों को मिल चुका है। एंड गाइस ये जो है हम लोगों को कंपनी वालों के साथ तरफ से मिला है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि ऑफिशियल अभी तक कुछ भी रिवील हुआ है, लेकिन कंपनी वालों की तरफ से हम लोगों को ये लीक मिल चुका है Yamaha r3 के ऊपर। सो सारे डिटेल्स जो इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाएंगे। आप लोगों का बस यही काम है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन जो है दबा दीजिए, वीडियो को जो लाइक और शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। सो गाइस अगर हम लोग बात कर लें Yamaha r3 की, तो मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बना दिया है, लेकिन गाइस अभी हम लोगों के पास एक न्यू लीक निकल के आ रहा है कि यहाँ पे हम लोग को दो वेरिएंट्स में Yamaha r3 देखने को मिलेंगी। जैसे कि हम लोग को R one five V four and R one five M मिलता है, उसी टाइप का यहाँ पे देखने को मिलेगा। एक तो है Yamaha r3 and दूसरी जो है Yamaha r3m, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये दो वेरिएंट्स हम लोग को देखने को मिलेंगे। एंड डिफरेंस क्या होने वाला है यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ कि सबसे बड़ा जो डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा वो है कि इसमें हम लोगों को U S D suspension Yamaha R3M में मिलेगा, ठीक है ना। तो USD suspension वहाँ पे देखने को मिलेगा, लेकिन जो नॉर्मल r3 वहाँ पे हम लोगों को टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलेगा, जैसे कि हम लोगों को आर वन फाइव एम में मिलता है। लेकिन R one five V four में हम लोगों को USD मिलता है, लेकिन भाई यहाँ पे r3 में हम लोगों को USD suspension नहीं मिलेगा, क्योंकि भाई प्राइसिंग का थोड़ा ज़्यादा ही डिफरेंस हो जाएगा दोनों वेरिएंट्स के अंदर, ठीक है। ये नहीं है कि भाई पाँच छः हज़ार के ऊपर मतलब कि डिफरेंस नहीं होगा, लेकिन काफ़ी एक बड़ा डिफरेंस हो जाएगा R three M and R three में, ठीक है। सो लुक्स वाइज हम लोग को दोनों ही गाड़ियाँ सेम मिलने वाली है, हम लोग को फीचर्स लेकिन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो सबसे बड़ा जो यहाँ पे हम लोग को डिफरेंस देखने को मिलेगा, यहाँ पे जो है हम लोगों को इलेक्ट्रॉनिक्स जो फीचर्स है वहाँ पे हम लोगों को कुछ ज़्यादा ही r3m में देखने को मिलेगा, जो कि r3 नॉर्मल वेरिएंट में नहीं मिलने वाला है। एंड जो है यहाँ पे USD suspension मिले मिल जाएगा, डुअल चैनल ABS हम लोग को दोनों ही वेरिएंट्स में मिल जाएंगे, लेकिन जो है ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह जो है वो हम लोगों को सिर्फ r3m में मिलेगा। और एक सबसे बड़ा जो यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा, r3m में जो है हम लोगों को क्विक शिफ्टर मिल जाएगा, लेकिन जो है r3 में हम लोगों को क्विक शिफ्टर नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो r3m में जो है हम लोग को काफ़ी अच्छे खासे फीचर्स मिल जाएंगे। तो उस हिसाब से देखा जाए तो क्या हम लोग को प्राइसिंग r3m से r3 का डिफरेंस होने वाला है। तो r3 से r3m जो है मतलब कि आप लोग समझ लो 20 से पच्चीस हज़ार ज़्यादा हो जाएगा। क्यों भाई? क्योंकि इसमें हम लोगों को USD suspension मिलेगा और एक डुअल चैनल एबीएस यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। ट्रैक्शन कंट्रोल हम लोग को मिल रहा है, क्विक शिफ्टर भी मिल जा रहा है। एंड और एक जो सबसे बड़ा जो चेंज यहाँ पे होगा कि इस गाड़ी में हम लोगों को नेविगेशन भी मिलने वाला है। जी हाँ गाइस, नेविगेशन का ऑप्शन सिर्फ टॉप मॉडल में ही होगा। आप लोगों को जो r3 में आप लोग इसको ऑप्शनल की तरह ले सकते हो, आप लोग बाहर से लगवा सकते हो, लेकिन जो है हम लोगों को कंपनी फिटेड सिर्फ r3m में जो ये सब चीज़ें मिल जाएंगी, जो कि r3 नॉर्मल वेरिएंट में हम लोगों को नहीं मिलने वाली है। तो गाइस अगर हम लोग बात कर लें इस गाड़ी की जो launch date है, तो कब तक जो है ये गाड़ी लॉन्च होने वाली है, तो गाड़ी जो है नेक्स्ट ईयर 2022 में, 2022 में ही ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी। कब तक? मार्च नहीं तो अप्रैल के महीने में ये लॉन्च हो जाएगी। लेकिन गाइस थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है, पीछे तो नहीं होगा लेकिन और थोड़ा सा ज़्यादा भी एक्सटेंड हो सकता है, एक से दो महीना ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि इस गाड़ी का जो टेस्टिंग अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन जल्दी से जल्दी इस गाड़ी का टेस्टिंग हो जाएगा स्टार्ट। एंड mt15 का जो न्यू मॉडल है वो भी आने वाला है जल्दी ही, उसका वीडियोस में मैंने बता बना दिया है, आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो ज़रूर से ज़रूर उस वीडियो को देख लेना, आई बटन में मैं लिंक दे दे रहा हूँ, ठीक है। सो अगर हम लोग बात कर लें इसकी जो प्राइसिंग है, तो प्राइसिंग क्या होने वाला है, प्राइसिंग जो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जो पुरानी r3 थी वो लगभग 4 लाख के करीब आती थी, लेकिन गाइस अभी जो न्यू r3 है उसमें हम लोगों को प्राइसिंग थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। क्यों भाई कम देखने को मिलेगा? क्योंकि भाई जो भी 300cc के रेंज के अंदर है गाड़ियाँ सब 3 लाख के अंदर है, उसके ऊपर कोई भी गाड़ी नहीं जाती, तीन बीस के करीब मैक्सिमम जाती है, जो कि ड्यूक 390 है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो Yamaha r3 का जो प्राइसिंग है ना, उसको अभी 3,50,000 के एक्सपेक्टेड उसका प्राइसिंग रखा जाएगा। कोई कोई यार बोल रहे हैं कि 4 लाख के करीब हो जाएगा, लेकिन गाइस मैं ये बोल रहा हूँ कि 3,50,000 के करीब रखा जाएगा। इसका एक showroom price, on road price three lakh eighty thousand के करीब चला जाएगा मैक्सिमम। 4 लाख के ऊपर ये गाड़ी नहीं जाने वाली है, ये मैं बोल रहा हूँ r3m का। एंड अगर हम लोग बात कर लें r3 का, तो उसका जो है आप लोग समझ लो 3.5 लाख के करीब उसका ऑन रोड प्राइस मैक्सिमम जाएगा, उससे ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। सो अभी अगर हम लोग पावर वगैरह की बात करें तो इस गाड़ी में पहले से ही हम लोगों को सबसे ज़्यादा पावर मिला, मतलब कि forty two B H P हम यहाँ पे हम लोगों को पावर देखने को मिलेगा। एंड जो टॉर्क है twenty nine point six N M torque मिलेगा eight nine thousand R P M. तो पावर में काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को मिलेगा, जैसे 300cc बाइक। एंड गाड़ी में जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग और न्यू फीचर्स भी शायद से मिल जाएंगे। अगर कुछ भी मेरे पास लीक्स आए तो उसके बारे में वीडियो बना दूंगा आप लोगों के लिए। सो यही था कुछ वीडियो में अपडेट गाइस। एंड गाइस आप लोग मेरे को कमेंट्स में पूछ सकते हो कुछ भी अगर डाउट्स हो तो मैं वहाँ पे आप लोगों को रिप्लाई दे दूंगा। आप सभी से बस मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन जो है दबा दीजिए एंड वीडियो को जो लाइक और शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।